तो कैसे हैं आप लोग आशा करते हैं कि सभी लोग मस्त होंगे तो दोस्तों आज की इस लेक्चर में हम डिस्कॉस करेंगे क्लास 11 का चैप्टर 5 नूटन्स लॉज अब मोसन से रिलेटेड हमने और भी कुछ वीडियो को बना रखा है जिनका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है यदि आपने उन लेक्चर को नहीं देखा है तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलें और सारे वीडियो को पार्ट वाइज जा करके देखें आपको एक एक टॉपिक बड़ा ही क्लिरली समझ में आएगा दोस्तों आज की इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सबसे पहला टॉपिक होगा हमारा हार्स और कार्ट प्रवलम ठीक है दूसरा जो हमारा टॉपिक होगा वह होगा अज किस लेक्चर को तो आज हम सबसे पहले इस्टार्ट करेंगे हार्स और कार्ट प्रवलम ठीक है क्या हमने हार्स कट ले लिए इसमें देख रहा है कि यह जो घोड़ा गाड़ी है इसमें दो कंडिशन होगा पहला तो यहां पर सब्सक्राइब फॉर्स लगाता होगा जो इसका weight होगा mg वो downward direction होगा ठेक है इसका weight कि इदर होगा downward direction में होगा horse जो पीछे के तरफ force लगाएगा उस force के थूख कह सकते हो कि अगर force इदर के तरफ होगा तो इसके perpendicular इदर नॉर्मल reaction होगा यह रहा इसका नॉर्मल reaction ठेक है नॉर्मल reaction के दो components find करने पड़ेंगे ऐसी को वार्टिकल कंपोनेट होगा जिसको ने नाम दे डिर्क्षून मेदी मृद्ष लगाया है तो अर्थ भी आचसा लगाएगी और उतनी फोर्स लगाएगी जितना हेच पर लगाया था ठीक है और उनदिकने निकेक्जी मेझे निकाला एक वर्टिकल निकाला दूसरा किसी सपोर्ट के थ्रूब घर चैसे भी अट्याच होगा तो कह सकते हूं कि यहाँ पर जो इस्ट्रिंग लगा होगा इसमें कुछ नो कुछ टेंशन आएगा एक टेंशन तो हो इसको अपने तरफ खीच रहा यानि कि एक टेंशन इधर के तरफ होगा और दूसरा हम जानते है कि जितना horse इसे force लगाएगा cart भी उतना ही force पीछे के तरफ लगाएगा यानि कि यहाँ पर minus t tension cart जो है घोड़े पर पीछे के तरफ लगा रहा है लेकिन हम जानते हैं कि अगर घोड़ा गाड़ी ऐसे आगे के तरफ जाएगा तो इसका acceleration कुछ कह सकते हैं से forward direction में होगा तो forward direction में होने का मतलब क्या है कि horse के द्वारा जो लगाया गया force है वह force ज्यादा होगा income region of the force of the cart ठीक है एक और force लगेगा अगर हम इस cart पर देखें तो कैसे तो पीछे के तरफ एक force लगेगा जिस force को हम बोलते हैं friction force जो कि हमने यहाँ पर दिया हुआ है इस small f क्या है वह friction force है जो कि पीछे के तरफ लगेगा आप सभी ने पढ़ा है कि friction force वह force होता है जो relative motion का oppose करता है यानि कि कह सकते हो कि हमेशा motion के opposite direction of friction force लगेगा यानि कि यदि body इस direction move कर रही है तो friction force इसके opposite होगा तो यानि कि लगवर clear होगा होगा आपको कि इसका वीडी हमने यहाँ पर बना रखा है ठीक है तो अगर हम देखे horse पर इस पर लगने वाला total force कितना है तो आपको मिलेगा अशा देखो यदिस का acceleration इधर के तरफ है तो घोड़े पर कितना force लगेगा yam into a क्योंकि इसका मास हमने small m ले रखा है तो इस पर इधर के तरफ लगेगा yam into a और जो cart है इस cart का भी acceleration चूकि घोड़े के acceleration के बराबर है तो इस पर इधर के तरफ लगने वाला जो force होगा वो होगा capital M into a ठीक है तो यहाँ पर देखोगे the total force the total force acting on cart यह किसके बराबर होगा इस यह बीडी से ज़रा समझो यह यह माइनस टी के बराबर होगा ठीक है ना यह माइनस टी के बराबर होगा तिया आप लिख सकते है यह माइनस टी विल बीकोस्टू यम में ठीक है यह माने बिल गया इसको हमारा कार्ट है घोड़ा गाड़ी है इस पर कितना फोर्स लगेगा यहाँ पर जो रिजल्टेंट फोर्स है वह यम में के बराबर है और इसके अबीडी को देख करके आपको पता चलेगा कि इस पर भी एक नीचे के तरह बेट होगा जिसको कैसे तो इसको हमने डबलुवन माल लिए और इसको माल लेकते डबलुटू इसको डबलुटू को आर वैलेंस कर देगा ठीक है और टी है यहाँ पर टेंसन और टेंसन इस फ्रिक्शन फोर्स पर हाभी हो जाएगा यानि कैसे ज्यादा अब क्या करो दोनों एक्वेशन को अड़ कर दो इदी आप दोनों को अड़ करेंगे तो आपको एक्स लेशन का फर्मूला मिल जाएगा तो देखना यहां पर मैं मिलेगा अन एडिंग और एडिंग एक्वेशन फर्स्ट एन सेकंड वी गेट जब दोने एक्वेशन को आप आड़ करेंगे तो देखेएगा आपको क्या मिल जाएगा यह माइनस टी है इदर यहाँ पे दोगो क्या है टी माइनस एफ तो लिखा प्लस टी माइनस एफ इस इकोस टू इन दोनों को भी आड़ कर लो तो मिलेगा m into a plus m into a अब मिलेगा आपको इन दोनों में दोखो a common मिल जाएगा तो m plus small m into a एक हमें common ले लिया यहाँ पर यहाँ पर दोखो t से t cancel हो जाएगा क्योंकि एक value positive दूसरी value negative है यहाँ पर t से t cancel हो गया और हमें मिलेगा f minus, sorry, h minus f, ओके, तो यह जो कुस्ट मिल गए हमें h minus f upon m plus m, ठीक है, m plus m, तो यह हमें मिल गए axulation, यानि कि इस formula के हम से अगर हम चाहें, तो axulation का value find कर सकते हैं, यानि कि जो घोडा गाड़ी forward x remove कर रहा है, इसका total axulation कितना होगा, ठीक है, अब देखो, यहीं स यह जो चाहो, तो यह पर tension की value, tension की value को find कर सकते हो, तेखने tension की value को कैसे find करेंगे, equation first divided by equation second, we get, ठीक है, जब पहले equation से दूसरी को, sorry, पहले equation को दूसरी को दिवाइट करेंगे, तो आपको मिलेगा h minus t is equals to m into a divided by t minus small f, और तर मिल जाएगा capital m into a, a से a आपका cancel हो जाएगा, दोनों का cross multiplication कर लो, जब इसका cross, sorry, जब m का cross multiplication इधर करोगे, तो मिलेगा capital m into h minus t into capital m, यह जो को इधर देखना मिल जाएगा, t into small m minus f into m, ओके, तो इसमें क्या करते हैं, बच्चों, जो tension वाला जो part है, उसको एक side में कर लो, तो यहाँ पर देखो, minus t यहाँ में दूसरे side य जाएगा, और यहाँ पर देखो, यह तुम्हारा minus में है, इधर आगा, तो plus मिल जाएगा, तो मिल जाएगा आपको, t into m plus t into capital m is equals to, यह जो term है, जब इधर आएगा, तो मिलेगा आपको m into h plus f m, ओके, small m है इधर, इधर लिखा small m, अज़ो को दोनों में से tension t को common ले लो, त equals to m h plus f m, now, यहाँ पर हमें tension की value अगर हम चाहा, तो tension की value निकाल सकते है, capital m into h plus f into m upon m plus m, ठीक है, तो अच्छो, इस formula से अगर आप चाहें, तो tension की value को भी find कर सकते हैं, और दूसरा, यदि आप चाहें, acceleration का value find करना, तो acceleration की value को भी find कर सकते हैं, तो चलदी से वीडियो को pause कर करके, इस derivation को note कर लो, यकिनना आपको समझ मैं होगा कि कैसे, कोई भी घोडा गाड़ी, forward direction कैसे move करती है, इस equation से आपको समझ में आ चुका होगा, तो जल्दी सी से note करो, फिर हम बढ़ते हैं, अपने अगले topic की और, कि अगर कोई बंदा, lift में खड़ा है, या फिर कैसकते elevator में खड़ा है, तो उसके weight में क्या क्या changing आती है, या क्या apparency आती है, आईए उसको समझते हैं, जल्दी सी से note करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, सो गाइस, आईए देखते हैं, apparent weight of man in lift, ठीक है, सब्सक्राइब कोई lift है, lift यदि upward direction move करता है, तो उस condition में, जो भी person उस lift के अंदर होगा, उसका weight change हो जाता है, ठीक है, और यदि कैसकते हो, lift downward direction move करेगा, in that case also, जो person उसके अंदर होगा, उसका weight change हो जाएगा, यानि कि कैसकते हो, कि जब कोई body upward direction move करेगी, या फिर downward direction move करेगी, तो दोनों ही condition में, उसके अंदर जो person होगा, उस person का weight change हो जाएगा, तो हमें उसी change को निकालना है, कि कब weight वढ़ेगा, और कब weight घटेगा, और कब weight constant ह होगा, ठीक है, तो यह देखते हैं, अगर हम बात करें, इस lift का, और यह lift upward direction move कर रहा है, ठीक है, तो पहला condition लेखते हैं, when the lift move upward with acceleration A, ठीक है, अगर सबसकर लोगी, जो हमारा lift है, lift upward direction move कर रहा है, और इस lift का acceleration A दिया हुआ है, ठीक है, तो इस condition में यहाँ पर जो बंदा खड़ा होगा, जो person है पर खड़ा होगा, अगर हम उसका FBD बनाएं, तो सबसे पहला तो एक, इसका, जो है, का सकतो हो, नीचे के तरफ एक weight होगा, इसका weight का सकतो हो, इसका mg होगा, नीचे के तरफ क्योंकि यदि इस person का weight direction में होगा, ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि एक यहाँ पर normal reaction है, और दूसरा है weight, अब simply सोचो, यदि यह body upward direction remove कर रही है, means यह हुआ, यहाँ पर normal reaction का effect ज्यादा होगा, और इस weight का effect कम होगा, क्योंकि body forward direction move कर रही है, ठीक है, जिस condition में हम कह सकते हैं, here, r-mg is equals to m into a, अच्छा, m into a हमने कैसे लिख लिख लिया, क्योंकि body upward direction remove कर रही है, तो इस पर लगने वाला total force कितना होगा, m into a के बराबर होगा, इसलिए आपर हमने दोनों में अगर हम देखें, यहां पर जो इस body का weight होगा, वह weight बढ़ जाएगा, ठीक है, तो अगर देखें कि इसका apparent weight जो होगा अगर lift upward action move करेगी तो उस body का weight बढ़ जाएगा जो इसके अंदर रखा होगा या जो person इसके अंदर खड़ा होगा उस person का apparent weight बढ़ जाएगा क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो कि एक्सेलेशन और एक्सेलेशन डूटू ग्रैविटी दोनों को जब जोडेंगे तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर एक्सेलेशन का effect ज्यादा हो जाएगा मिन्स यहाँ पर weight बढ़ गया दूसरा condition देखते हैं वेन लिप्ट मूव डाउनवर्ड विथ एन एक्सेलेशन ए ठीक है अगर सबसकर जो लिप्ट है वो डाउनवर्ड एक्सेलेशन मूव कर रही है तो इस condition में कह सकते हो कि इसके अंदर जो person होगा जो बंदा होगा इसका मास यदि यम है तो कह सकते हैं इस पर एक ऊपर की तरफ लगेगा जो की normal reaction होगा दूसरा नीचे की तरफ लगेगा जो की mg इसके वेट के बराबर होगा ठीक है जो वेट होगा mg के बराबर होगा अब ज़रा सोचो कि body downward direction move कर रही है इसका संसया हुआ कि weight का effect ज्यादा होगा in compression of normal reaction means हम weight में से normal reaction को जब subtract करेंगे तो total force निकलेगा तो here हम कह सकते here mg minus r will be equals to m into a ठीक है सभी को समझ मैं होगा कि यह value कहां साया है ठीक है यहाँ पर देखो यह r opposite direction में है इसलिए mg minus r हमने लिखा यहाँ पर हमने r minus लिखा था क्योंकि r का value greater था और mg कम था कोगे सरीक ऐसे अब यहाँ पर देखो दोनों equation में अगर हम देखें तो इन दोनों में m common है तो में common ले लिया में लेगा g minus a तो यहाँपर हम देख रहे हैं कि जो net weight होगा इस person का जो इस left के अंदर है वो decrease हो जाएगा decrease क्यों हुआ यहाँपर देखो यहाँपर यहाँपर क्या हो रहा था weight increase हो था कंडिशन में और यहां पर आपने देखा कि इस कंडिशन उड है वो क्या हो रहा है डिक्रीज ची हो रहा है डिक्रीज क्यों होगा क्योंकि आप देख रहे हैं कि एकसलेसिंगर दू ग्राविटी में से अगर ہा मैंस करेंगे तो सका सबस्क्राइब कर दो कि नहीं कि अब Wonderful में है कि दॉलिप जाएगा वीकिषिण पने इस्टीशन सभी मोगाजी क्या होगा कैसे तरफ लगेगा ऊपर के तरफ लगेगा नॉर्मल एक्षिन यदि इस परसन का मास M है तो ठीक है और यहाँ पर आप देख रहा है कि acceleration बराबर 0 है क्योंकि body rest में है और जो body rest में है तो acceleration इसका क्या होगा 0 तो यहाँ पर कह सकतो here here r minus mg equals to 0 ठीक है चाहो तो mg minus r equals to 0 लिख सकतो तो क्योंकि दोनों का effect एक बराबर है तो यहाँ पर फोर्स जीरो आएगा जीरो क्यों आएगा क्योंकि एक्सलेशन 0 है तो फोर्स जीरो आएगा अब देखना यहाँ पर बिल जागा तुम्हें आर जीकोस्ट यमजी यहाँ पर आप देख रहा हैं कि इस परसन का बेट चेंज नहीं हुआ याँ कि अगर बेट जो होगा वह रेस्ट पोजिशन होगा यानि इस्टेशनली पोजिशन में होगा तो कैसे तो वहाँ पर नॉर्मल एक्षन कॉंस्टेंट होगा यदि लिप्ट अपवर्ड एक्षन मूब करेगा तो जो परसन है उस प पनाव आओव अवर नेक्स सब्सक्र सॉपभ एक ओक्षार सब्सक्राइं मैं तो पहले समझना कि लाउप अन्धर मोमेंटुमे क्या कहता है according to law of conservation of linear momentum the total momentum of an isolated system will be always concerned concerned का मतलब क्या हुआ कि वहाँ पर change in momentum 0 होगा यानि कि अगर कोई एक isolated system हमने ले लिया सभूज करो कि यह कोई एक isolated system है तो इस isolated system का जो total linear momentum होगा वो हमें साख concerned होगा यानि कि change in momentum 0 होगा यानि कि कह सकतो कि momentum में जो changing है वो कितना आएगा जीरो ठीक है या फिर कैसे डीपी का वेल्यू कितना होगा जीरो होगा यह कैसे होगा इसी चीज को में यह पर प्रूब कर रहा है कि change in momentum 0 होगा for an isolated system ठीक है तो सबसे पहले तो तो तुम यह समझ लो कि isolated system क्या होता है what do you mean by isolated system ठीक है simple सी बात है कि isolated system हम उस system को कहते हैं जिसको बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं होता बाहरी दुनिया से कोई मतलब नहीं होता इसका sense क्या है कि उस पर बाहर से ना तो कोई force लगेगा ना तो कोई pressure work करेगा ना तो कोई energy मिलेगी उसे मतलब बाहरी दुनिया से उसे कोई भी मतलब नहीं होगा उसे सिर्फ और सिर्फ अपने अंदर के दुनिया से मतलब होगा यानि सिर्फरी कह सकते हो क्या कि इसके अंदर जो particles होंगे उन particles का velocity या कैसे तो इसके एक्सेलेशन या इस पर लगने वाले फोर्स ठीक है या इसके टंप्रेचर वह हमेशा कंस्टेंट होगा वह कभी बदलेगा नहीं क्यों क्योंकि यह एक isolated system है और इस isolated system पे बाहर से कोई भी external force वर्क नहीं करेगा ठीक है तो यहाँ पर देख हम मृकि करते हैं कि पहले पार्टीकल कंस्टे अच Вамन है दूसरे पार्टीकल का Estamos हमने यंद वाली तीसरे typical इसको प्र content Okay और इसको हमने अनुदिग है कि अ सिस्टम होगा तो जब करेगा इसे में पहले पार्टिकल का हम वेलॉस्टी यहां पर प्राटिकल वेलॉस्टी हमाल लेते वी टू हो यह धर थोड़ा सार डिरिक्ष्ण हो गया यह M2 मास था ठीक है यहां पर इसका velocity हमने माल लिया V4 वैसे ही यंत वाले का हमने माल लिया VN माल लिया ठीक है तो इस condition में कैसे को here the total linear momentum will be equals to M1 V1 M1 V1 plus M2 V2 plus M3 V3 S1 plus MN VN ओके इतना तो clear हो गया होगा आपको कि जो total linear momentum होगा वो सारे के सारे momentum के vector समके बराबर होगा means यहां पर हम लिख सकते हैं P is equals to P1 plus P2 plus S1 plus PN ओके इतना तो clear हो गया होगा बच्चों अब ध्यान देना एक चीज as we know that as we know that the rate of changing linear momentum will be equals to applied force ठीक है ना जो rate of changing linear momentum होगा वो हमेशा applied force के बराबर होगा ऐसा आपने Newton के second law में पढ़ा हुआ था ठीक है तो इसी लोग को हमें आप अप्लाई करते हैं लेकिन अगर हम बात करने एक isolated system का तो for an isolated system तो total force होगा total external force हमेशा जीरो होता है यहां पर total force की value 0 हो गई तो कह सकते हो कि हम simply इसको लिख सकते हैं dp upon dt will be close to 0 ठीक है अब यहां पर आपको मिल गया the rate of changing linear momentum will be close to 0 means यहां पर लिखा जा सकता है कि the linear momentum will not be changed यानि कि कह सकते हो p1 plus p2 plus s1 plus pn will be constant ठीक है constant क्यों होगा क्योंकि simply कह सकते हो कि जब इस पूरे term को differentiate कर रहा है तो value 0 आ रहा है यानि कि इधर का भी differentiation कर दो इधर का भी differentiation कर दो तो constant term का differential value होने से कहता है 0 इसलिए कह सकते हो यहां पर momentum में कोई भी changing नहीं आ रही है इस system का जो total momentum momentum पहले का है वही momentum बाद का भी होगा क्योंकि यहां पर कोई भी external force act नहीं हो रहा है क्योंकि यह एक isolated system है ठीक है तो जल्दी से वीडियो को pause करके इस topic को note कर लो so guys अभी just हमने जो आपको बदाय था law of conservation of linear momentum वो second law के according हमने उस derivation को solve किया था आईए अब हम third law के according law of conservation of linear momentum की derivation को solve करेंगे ठीक है तो इसके लिए देखो हम consider करते हैं कि यहां पर कोई body है यह मोवन जिसका velocity दिया हुआ है यूवन यह यह यूवन विलोस्टी से आगे कि तरब मोब कर रहा है एक दूसरी body है जिसका mass है M2 जो की U2 velocity से मोब कर रहा है अगर सपोचको लो U1 is greater than U2 तो in this case यह दोनों body कहीं ना कहीं पर एक दूसरे को collide करेगी जब दोनों body एक दूसरे से टकराएगी तो जो पहली body है वो दूसरे body पर force लगाएगा F21 क्या हुआ force on second body due to first body और जो दूसरी body है वो पहली पर force लगाएगी यानि कि इसको उन्हें नाम दिया F12 या front 2 मतलब क्या हो गया force on first body due to second body ठीक है और उसके बाद दोनों body का velocity चंज हो जाएगा यानि जो body का mass या वोन था उसका velocity V1 हो जाएगा और जिस body का mass M2 था इस body का velocity V2 हो जाएगा ठीक है मास में कोई चंजिंग नहीं आएगी बदलेगा तो सिर्फ क्या velocity यहां पर पहले यूवन था यह भी वन में convert हो गया और जो velocity जिस मास का velocity यूटू था वह वीटू के फार्म में convert हो गया है ठीक है तो लिख सिर्फ क्या हिएर हिएर यॉवन तूँ हिए जुक मास में पर टी यह प में गया डल्टा पी वन आपॉन पर टी थे कह डिल्टा पी 105 थे ।달टा पी 105 हो गया है M1 V1 minus M2 V2 sorry M2 U1 sorry P1 जो है पहले body का momentum है तो पहले body का देखो final momentum क्या होगा M1 V1 और इसका initial momentum क्या होगा M1 U1 तो यहां पर लिखें कि क्या M1 V1 minus M1 U1 okay whole divided by delta T इसको मैंने माल लिया first equation okay इसको मैंने क्या माल लिया first equation consider कर लिया है and जो हमारा F21 होगा here F21 will be equals to delta P2 upon delta T आज़ा देखो दोनों में हमने time के value एक समान रखा है time के value एक समान क्यों रखा क्योंकि दोनों जो body collide कर रही है वो एक ही time में collision हो रहा है इसलिए दोनों में हम time का value constant रखेंगे ठीक है तो delta P2 दो क्या हो जागा हम देख रहे है पहले हमारे body का mass M2 था velocity U2 तो momentum M2 U2 हो जाएगा और जब finally जब दोनों body collide कर गई उसके बाद में इस body का mass M2 है और इसका velocity change हो गया velocity हो गया V2 तो क्या सकतो momentum M2 V2 में करमाठ हो गया ठीक है यहाँ पर लिखेंगे क्या M2 V2 minus M2 U2 whole divided by delta T this is our second equation ओके अब आपको यह चीज पता होगा कि according to Newton's third law each and every actions have equal and opposite reaction यानि कि कह सकते हो कि पहली body ने जितना force दूसरे पर लगाया था दूसरी body भी पहले पर उतना ही force लगाएगी ठीक है तो आप लिखेंगे क्या F12 is equals to negative sign of F21 आप सभी जानते कि ऐसा होता है कि पहली body दूसरे पर इतना force लगाएगी दूसरी body भी पहले पर उतनी force लगाएगी ठीक है तो इसका value देखो हमने यहाँ पर finding किया है यह क्या है M1 V1 minus M1 U1 upon delta T और इदर हमें मिला है minus of M1 sorry M2 V2 minus M2 U2 upon delta T यहाँ दोगर delta T से delta T cancel हो जाएगा और हमें मिलेगा M1 V1 minus M1 U1 बराबर minus M2 V2 plus M2 U2 क्योंकि जब negative sign अंदर जाएगा तो इन negative जो टर्म हो positive में करवाट हो जाएगा और जो positive है वो कैसे negative है यहाँ पर मिला आपको M1 V1 इसको इधर लेकिया दो plus M2 V2 यहाँ दो कोई negative दूसर से जाएगा तो plus में करवाट हो जाएगा तो M1 U1 plus M2 U2 ओके तो यहाँ पर मिल गया the total final momentum of the system will be equal to the total initial momentum of the system यानि कह सकते हो कि जो momentum है momentum of body before collision will be always equal to the momentum of body after collision ठीक है यानि दोनों ही momentum हमें से एक समान होगा body के collision से पहले जितना momentum था उतना ही momentum body के collision के बाद भी होगा गर total momentum की हम बात करें तो ठीक है कि momentum में कोई वी changing नहीं आ रही है तो यहाँ पर आपने second law के help से आपने law of conjunction of linear momentum को derive किया है और अभी हमने यहाँ पर third law के help से law of conjunction of linear momentum को आपको समझाया है तो आप मैं कुछ पल के लिए हट गया हूँ आप चाहित इस वीडियो को pause करके इसको note कर सकते हैं ठीक है यकिनन अगर आप physics पढ़ रहा है तो pen copy तो ले करके पढ़ी रहे होगे ठीक है और अगर नहीं है पास में तो इसका screenshot भी ले सकते हो ताक कि जो भी हमारे चैनल के बारे में नहीं जानते हो जान सके और उन्हें हमारे चैनल से जो भी लाव मिलना हो वो मिल सके यानि कि जो भी लेक्चर उन्हें चाहिए और यदि वो लेक्चर हमारे चैनल के प्रवाइड होगा तो यकीनन उन्हें मिल जाएगा तो तब तक लिए विदा लेंगे मिलेंगे आप से अगले वीडियो में एक नहीं एनर्जी के साथ जाहें दोस्तों